हक दो कराची को, बदलो कराची को, हक दो कराची को, बदलो कराची को।
लोगों की जो दुआएं हैं, वो जो जिस जिस कैफियत में वो लाख रुपए बिल वाला आता होगा और वो जाता होगा। मैं चाहूँगा अगर कुछ एक आध वाक़या अगर आपको याद हो, ऐसे ही कई लोग आए होंगे तो हमारे नाज़रीन जो है वो जान सकेंगे। हो सकता है कोई और लोग ऐसे मसले का शिकार हो, उनको ना पता हो, वो देख के आएँ। तो कोई भी किसी, चाहे शनाख्ती कार्ड हो, चाहे किसी भी हवाले से कोई वाक़या हो, कोई
बेशुमार वाक़यात हैं। इसमें से एक, मैं आपके वक्त की भी किल्लत है, एक पुलिस कांस्टेबल ने नेटी जेटी के पुल पे मियाँ बीवी को वो छलांग लगाने से पहले, यानी उनकी सस्पिशियस एक्टिविटी देखी, उसने वहाँ रिक्शा रोका, औरत और आदमी उतरे और उन्होंने उसकी गहराई का अंदाज़ा लगाया और फिर तो वहाँ जो सादा कपड़ों में पुलिस एहलकार होते हैं उन्होंने उनको ग्रैब कर लिया। अच्छा, अब मसला पूछा भाई क्यों करना चाहते हो, तो उन्होंने रोना पीटना शुरू किया कि हमारे साथ वो इतने लाख, 23 लाख का बिल आएगा, और 23 लाख से पहले भी लाखों के बिल आते रहे, तो वो उन्होंने जेवर बेचा, फिर अपना घर बेचा, अब आखिरी उसके बाद रिक्शा रह गया था, तो मियाँ बीवी ने यह तय किया कि अब हम खुदकुशी कर लेंगे।
अच्छा,
वहाँ पूछते पाछते जमात इस्लामी के इसी दफ्तर में पब्लिक एड सेक्रेटेरिएट में वो मियाँ बीवी आए हैं। हमने उनसे बिल मंगाया, बिल वाकई 23 लाख रुपए का था। हमने उसको पर्सनली इन्वेस्टिगेट किया तो पता चला कि एक कमरे दो कमरे का रिहायशी का 23 लाख तो बिल हो ही नहीं सकता। और उसको पूरा केस बनाया, वफाकी मोहतसिब में फ़ाइट की, के इलेक्ट्रिक से बात की और हमारा के इलेक्ट्रिक का जो सेल है उसने पूरी तरह टेकअप किया। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मालिक का एहसान है कि 8 से 10-15 दिनों में KSC ने 0 पैसे का बिल दिया है, 0 पैसे।
15 दिनों
ठीक है, वो सब फेक था। तो एक ऐसा ख़ानदान मैं आपको बता रहा हूँ जो ख़ुदकुशी करने जा रहे थे और पुलिस एहलकार ने उन्हें जो है वो रेफ़र किया।
तो लोग खुदकुशी करने जा रहे थे,
और अभी गुज़िश्ता दिनों जेल से एक आदमी 50 साल के बाद छूटा, तो जेलर ने जमात इस्लामी पब्लिक एड के एक साथी को रेफ़र किया और उसने हमारे पास पहुंचाया। और उस वक्त बज रहे थे रात 9 बजे वो आदमी हमारे पास आया है जिसके घर को छोड़े हुए बीसियों साल हो चुके थे, कलाकोट के अंदर था।
जेल में था।
तो वो घर अब कलाकोट का नक्शा बदल चुका है, उसके रिश्तेदार ख़त्म हो चुके हैं। तो जेलर ने एतमाद किया कि ये तो जमात इस्लामी हल कर सकती है। हमने यहाँ इसी तरीके से एक शॉर्ट वीडियो बनाई, फौरी तौर पे अपनी टीमों को भी भिजाई और Social Media पे वायरल की और अपनी टीमों को कांटेक्ट किया, लियारी में MP Abdul Rashid साहब से राब्ता किया और दीगर टीमों से, तो उन्होंने भी अपने पेजेस पे वो चीज़ चलाई। और यहाँ उसको लेके मसला यह था कि वो जब जेल, वो कत्ल के झूठे इल्ज़ाम में उसको उम्र कैद की सज़ा हुई थी, तो उम्र कैद फिर वो कुछ तखफीफ होते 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 25 साल गुजार के वो आया।
मसला था क्या उसका? ओह
वो इस वक्त खुद 70-80 साल का बूढ़ा हो चुका था, याददाश्त भी, दिमागी तवाज़ुन भी डिस्टर्ब, उसका ब्लड प्रेशर भी, जेब से जब मैंने तलाशी ली तो कुछ ब्लड प्रेशर की गोलियां निकली, तो वो मैंने फिर यहाँ फौरी कॉल किया, एक डॉक्टर हमारे दोस्त ने, मैंने कहा इसका बीपी वगैरह तो चेक करें कि तबीयत कैसी है, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह उस वक्त नॉर्मल था।
अच्छा, तो अपना घर जा।
तो उसको रिहेबिलिटेशन प्रोसेस से भी गुजारा यहीं पर, और उसके बाद जब वीडियो देख के अल्हम्दुलिल्लाह रात कोई 11 11:30 बजे उसका एक भतीजा जो उसकी 3 साल उम्र थी जब उसको गिरफ़्तार किया था, वो जवान हो गया, वो यहाँ पर पहुँचे और वो ऐसे गले लगे हैं। तो ये अल्लाह का एहसान है, मिल गया, मतलब उनके रिश्तेदारों ने अप्रोच कर लिया और वो यहाँ पर आए जो हमने पता और फ़ोन नंबर दिया था।
यानी वो अपने रिश्तेदारों को और घर
तो ये वो अवाम का भी और लोगों का एतमाद है कि अल्लाह ताला इस तरीके से हमारे ज़रिए काम ले रहा है।
नहीं, वाकई माशाल्लाह आपने बहुत ही दो वाक़यात जो ये तो बहुत देग की भरी देग में से आपने दो चावल गालिबन निकाले होंगे। और यकीनन जिस जिस कर्ब से जो है लोग गुज़र रहे हैं वो अल्फाज में उसको बयान नहीं किया जा सकता, किसके साथ क्या मतलब वो ख़ुदकुशी करने जा रहा है इंसान, वो अपनी ज़िंदगी छुहार चुका है एक बिल के आगे। और ऐसे में जो है बहरहाल मैं समझता हूँ ये एक बड़ा कार खैर है जो आप अंजाम दे रहे हैं। अल्लाह ताला इस पर आपको कायम भी रखे।
कराची को बदलो, कराची को खुद को।